आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा quant small cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा ये जो क्वांट का म्यूचुअल फंड है, quant small cap fund direct plan growth, इसने पिछले एक मंथ, छः मंथ, एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि यदि आप quant small cap fund direct plan growth के अंदर कुछ INVESTMENT करते हैं तो आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलेगा और इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है। और हम लोग लास्ट में बात करेंगे यदि आप इस म्यूचुअल फंड के थ्रू एसआईपी INVESTMENT करते हैं तो कितने साल में आपका पैसा डबल होगा। और बात करें यदि इस म्यूचुअल में, इस म्यूचुअल फंड में आप वन टाइम लमसम करें तो फिर आपको कितने दिनों में पैसा डबल देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग इसके रिटर्न की बात कर लेते हैं। तो पिछला एक महीने में जो रिटर्न इसने दिया है वो दिया है दस पॉइंट चार पाँच परसेंट का रिटर्न है एक महीने के अंदर। छः महीने के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो छः महीने में जो रिटर्न दिया है वो अड़तीस पॉइंट छः एक परसेंट का रिटर्न है। एक साल की रिटर्न की बात कर लेते हैं तो एक साल में बहत्तर पॉइंट एक एक परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है। तीन साल में रिटर्न की बात कर लेते हैं तो तीन साल में उनचास पॉइंट आठ नौ परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल की रिटर्न की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में अड़तीस पॉइंट छः छः परसेंट का रिटर्न है। और एनुअल रिटर्न की हम लोग बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न बीस परसेंट के आसपास आपको देखने को मिलेगा। ये तो अभी हम लोगों ने सबसे पहले देखा इसका रिटर्न। अब हम लोग एनएवी पे बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है दो सौ संतावन रुपया सत्तर पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये three star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप वो एक हज़ार लगा सकते हैं। उसका जो फंड साइज है वो है पंद्रह हज़ार छः सौ तिरसठ करोड़ का। अब हम लोग बात करते हैं यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते हैं तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता है। तो पहले एक साल का बात कर ले, एक साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा साठ हज़ार रुपया, आपको मिलता बहत्तर हज़ार दो रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होता है वो जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलता है दो लाख नब्बे हज़ार नौ सौ पंचानवे रुपया। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होता है वो जमा होता है तीन लाख रुपया, आपको मिलता है आठ लाख चार हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपया। अब हम लोग यहाँ से यदि बात करें, यदि आप एक टाइम वन टाइम आप इसमें एक लाख रुपया डाले होते तो पिछले एक साल में जो आपका पैसा एक लाख रुपया है वो होता एक लाख बहत्तर हज़ार एक सौ दस रुपया। तीन साल में बात करें तो तीन साल में आपका एक लाख रुपया होता तीन लाख छत्तीस हज़ार सात सौ अंठावन रुपया और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया होता पाँच लाख बारह हज़ार पाँच सौ तिहत्तर रुपया। तो यहाँ से एक चीज़ हम लोग समझते हैं, यदि आप मंथली एसआईपी करते हैं तो आपका पैसा जो डबल हो रहा है वो डबल हो रहा है आपका चार साल में। मंथली एसआईपी के थ्रू आपका पैसा डबल कितने साल में हो रहा है, चार साल में हो रहा है। यदि आप वन टाइम करेंगे तो वन टाइम में जो आपका पैसा डबल हो रहा है वो यहाँ पे आप कंप्लीटली देख सकते हैं। या मान लीजिए आपने एक लाख रुपया डाला है तो करीब जो है आपका पैसा टू पॉइंट फाइव ईयर में या फिर कहे तो दो साल में जो है आपका पैसा डबल हो रहा है। सिंपल से वन टाइम में टू पॉइंट दो साल से लेकर के ढाई साल के बीच में डबल हो रहा है और मंथली एसआईपी के थ्रू चार साल में आपका पैसा यहाँ पे डबल हो रहा है। तो आज इसमें सिंपल सा क्वेश्चन आता है कि हम लोग वन टाइम पेमेंट करें या फिर एसआईपी करें, तो डिपेंड करता है कि आपका बजट क्या है। यदि आपके पास पैसा हो तो आप डायरेक्ट वन टाइम कर सकते हैं। यदि आपके पास कुछ मंथली काम करते हैं, कहीं से मंथली इनकम आता है, तो फिर आप इसको जो है मंथली बेसिस पे कर सकते हैं, यानी कि एसआईपी कर सकते हैं। होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो 96 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन की बात करते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र पे है, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड जो कि मेटल एंड माइनिंग के क्षेत्र पे है, अडानी पावर लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र पे है, जियो फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, बीएसई लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स लिमिटेड जो कि कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र पे है, आरबीएल बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, अरविंद टेक्सटाइल्स जो अरविंद लिमिटेड जो कि टेक्सटाइल्स के क्षेत्र पे है, बीकाजी फूड इंटरनेशनल लिमिटेड जो कि कंज्यूमर स्टेप्स के क्षेत्र पे है और लास्ट है पंजाब नेशनल बैंक जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है। तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया टॉप टेन यहाँ पे होल्डिंग, लेकिन इस म्यूचुअल फंड के अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो 96 स्टॉक लिस्टेड है। अब हम लोग इक्विटी एनालिसिस को समझते हैं। तो इक्विटी जो है ये कितना था होल्डिंग एनालिसिस इसका पंद्रह हज़ार छः सौ चौंसठ करोड़ का। तो इक्विटी पे है पंचानवे पॉइंट एक परसेंट, कैश पे है तीन पॉइंट नौ परसेंट और डेबिट पे है वन परसेंट। अब हम लोग इक्विटी सेक्टर वाइज देखें, यदि इस इक्विटी को सेक्टर वाइज देखते हैं तो अदर्स में है सत्रह पॉइंट तीन, फाइनेंशियल पे है सत्रह पॉइंट दो, एनर्जी पे पंद्रह पॉइंट छः, कंस्ट्रक्शन पे ग्यारह पॉइंट तीन, हेल्थ केयर पे ग्यारह पॉइंट दो, मेटल एंड माइनिंग में दस पॉइंट एक, सर्विस पे नौ पॉइंट आठ और कंज्यूमर स्टेल्स पे है सात पॉइंट छः परसेंट। हम लोग एडवांस रेशियो की बात कर लेते हैं तो पीई रेशियो जिसका है चौबीस पॉइंट दो चार परसेंट, पीवी रेशियो है दो पॉइंट पाँच आठ परसेंट, पाँच आठ। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात कर लेते हैं, यदि आप फर्स्ट टाइम मिनिमम INVESTMENT करना चाहते हैं तो पाँच हज़ार से स्टार्ट कर सकते हैं। सेकंड टाइम मिनिमम INVESTMENT आप एक हज़ार से स्टार्ट कर सकते हैं। मिनिमम एसआईपी अमाउंट जो इसमें सेट किया गया है वो एक हज़ार रुपये का सेट किया गया है। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं तो एक साल का जो फंड रिटर्न है वो बहत्तर पॉइंट एक है, तीन साल में उनचास पॉइंट नौ है, पाँच साल में अड़तीस पॉइंट सात है, एनुअल बीस है। इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में चौवन पॉइंट तीन रहता है, तीन साल में इकतीस पॉइंट आठ, पाँच साल में सत्ताईस पॉइंट दो और एनुअल डाटा अवेलेबल नहीं है। तो कैटेगरी एवरेज से भी ज़्यादा रिटर्न ये फंड रिटर्न दे रहा है, चाहे एक साल की बात करें, तीन साल की बात करें या फिर पाँच साल की बात करें। अपना जो कैटेगरी है उसका जो है उससे ज़्यादा ये फंड रिटर्न दे रहा है। अब रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखते हैं तो एक साल में पाँचवें नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में पहले नंबर पे रैंक करता है, पाँच साल में पहले नंबर पे रैंक करता है। ये तो अभी हम लोगों ने देखा इसका रिटर्न एंड रैंकिंग। अब इसके आसपास यदि हम लोग सिमिलर फंड्स देखें तो इसके आसपास जो सिमिलर फंड्स है वो है Nippon India small cap fund direct growth, bank of India small cap fund direct growth, ICICI Prudential small cap fund direct plan growth, Axis small cap fund fund direct growth और Kotak small cap fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। अब हम लोग इसकी एक्सपेंसिव रेशियो की बात कर लेते हैं तो इसका एक्सपेंसिव रेशियो है zero point seven seven percent. Exit load की बात कर लेते हैं, यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. इसकी फंड मैनेजर की यदि हम लोग बात करते हैं तो इसका फंड मैनेजर है संजीव वैसव, अंकित और चंद्रमौली। इसकी fund house and investment objects को देखते हैं तो quant mutual fund total assist के रैंक पे इंडिया में चौंतीस नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सैंतालीस हज़ार आठ सौ तेरह करोड़ का। अब हम लोग इसके बारे में कुछ और बेसिक नॉलेज को देखते हैं। तो quant small cap mutual fund को लॉन्च किया गया था quant mutual fund के तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को। पुष्पा राय जो है अभी करंट फंड मैनेजर है quant small cap fund direct growth का। इसका करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सैंतालीस हज़ार आठ सौ तेरह करोड़ और लेटेस्ट एनएवी दो सौ संतावन रुपये सत्तर पैसा है। क्वांट स्मॉल कैप जो है एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी जो सेट किया गया है वो एक हज़ार का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम यदि आप वन टाइम करना चाहते हैं तो पाँच हज़ार रुपये का कर सकते हैं। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप पैसा लगाया हुआ पैसा एक साल के अंदर रिडीम कर लेते हैं तो एक परसेंट का यहाँ पे आपको एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Kotak small cap fund direct plan growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।